राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? हमारे YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, शास्त्रों में होली की बहुत महिमा बताई गई है। इस दिन कुछ उपाय करने से आप अपनी जिंदगी की हर समस्या का निदान कर सकते हैं, लेकिन शर्त इतनी ही सी होती है कि आप जो भी करें सच्चे मन से करें और सही तरह से करें। अगर आप ऐसा कर पाते हैं तो आप चुटकी बजाते अपनी किस्मत बदल सकते हैं। मान्यता है कि होली पर किए गए उपाय बहुत ही जल्दी शुभ फल प्रदान करने वाले होते हैं। वैसे तो होली पर कई तरह के उपाय किए जाते हैं, लेकिन आज के इस वीडियो में हम आपको होली पर नमक से करने वाले कुछ बहुत ही आसान उपाय बताने जा रहे हैं। होली पर नमक से यह आसान सा उपाय करके न केवल आपकी सभी समस्याएं ही दूर होंगी, बल्कि आपका दुर्भाग्य भी सौभाग्य में बदल जाएगा, नकारात्मक ऊर्जा दूर हो जाएगी। नमक का यह उपाय बहुत ही अचूक और प्रभावकारी है। इस उपाय को करने से आपको बहुत ही जल्दी शुभ फल प्राप्त होंगे। नमक का इस्तेमाल हम अपने खाने का स्वाद बढ़ाने के साथ-साथ खुद को बुरी नज़र से बचाने के लिए भी करते हैं। हमारे शास्त्रों में नमक को चंद्र और शुक्र का प्रतिनिधि माना गया है। नमक में नकारात्मक ऊर्जा को दूर करने की शक्ति होती है। अगर आपके घर में नकारात्मक ऊर्जा बहुत बढ़ गई है तो इसे जल्द ही दूर करने के उपाय करने चाहिए, क्योंकि नकारात्मक ऊर्जा की वजह से घर में बीमारी आती है, घर में लड़ाई झगड़े होते हैं, कलेश होती है, घर में हमेशा अशांति का माहौल रहता है। और जिस घर में अशांति का माहौल रहता है वहाँ पर माँ लक्ष्मी कभी नहीं आती। जिस घर में लड़ाई झगड़े होते हैं, कलेश होती हैं, उस घर में धन की कमी बनी रहती है, सुख समृद्धि कभी नहीं आती और घर में कोई ना कोई हमेशा बीमार बना रहता है। इन सभी समस्याओं को दूर करने के लिए होलिका दहन की रात को आप नमक से करें ये आसान सा उपाय। इस उपाय को करने के लिए होली की रात को घर के सभी कमरों में एक पेपर पर थोड़ा सा सेंधा नमक रख दें। आपको नमक हर कमरे में, बाथरूम में, रसोई में, आंगन में, बालकनी में, अपनी सीढ़ी पर हर जगह आपको रखना है। रात भर आप नमक को ऐसे ही रखा रहने दें। होलिका दहन के दूसरे दिन सुबह उठकर आप बिना किसी से बात किए इन सभी नमक को इकट्ठा करें और बहते हुए गंदे नाले में, किसी नाली में आप चुपचाप डाल आएं। ध्यान रखें, जब आप नमक उठाएं, डालने जाएं और लौटकर वापस आएं, इस दौरान आप किसी से भी बात ना करें और नमक नाली में डालने के बाद आप पीछे मुड़कर ना देखें।
इस उपाय का प्रभाव आपको उसी दिन से दिखाई देने लग जाएगा। आपको अपने घर परिवार के सदस्यों के व्यवहार में सकारात्मक परिवर्तन दिखाई देने लगेगा। आपको घर में हल्का महसूस होगा और सकारात्मक ऊर्जा का एहसास होगा। इस उपाय से घर में रहने वाली नकारात्मक शक्तियां घर से दूर चली जाती हैं और घर में सुख, शांति तथा समृद्धि आती है। अगर कुछ दिन बाद आपको घर में फिर से भारी सा महसूस होने लगे तो आप यह उपाय फिर शनिवार के दिन द्वारा कर सकते हैं। यदि घर में कोई व्यक्ति बहुत ज़्यादा इरिटेट रहता हो, चिड़चिड़ा हो गया हो, गुस्सा करने लगा हो, तो आप एक मुट्ठी पिसा हुआ नमक लेकर होलिका दहन की शाम को उसके सिर पर से तीन बार बार लें, यानी कि तीन बार उस व्यक्ति के सिर पर नमक को आप क्लॉकवाइज घुमाएं। फिर इस नमक को आप अपने घर से बाहर किसी गंदी नाली में बहा दें। ऐसा आपको होलिका दहन से लगातार तीन दिन तक करना है। यदि आराम ना मिले तो फिर आप नमक को सिर के ऊपर से बार कर शौचालय में डालकर फ्लश चला दें। ऐसा करने से व्यक्ति के स्वभाव में तेजी से सकारात्मक परिवर्तन आएगा। गुस्सा, चिड़चिड़ापन और इरिटेशन भी दूर हो जाएगी। ध्यान रखें, यह उपाय करते समय भी आपको किसी से बात नहीं करनी है और नमक फेंक कर आते समय भी आपको पीछे मुड़कर नहीं देखना है। नमक हमें बुरी नज़र से भी बचाता है। अगर किसी व्यक्ति को बुरी नज़र लग गई है तो आप एक चुटकी नमक लेकर उस व्यक्ति के सिर पर से तीन बार बार दें और इस नमक को होलिका में जाकर डाल दें। आपके घर में अगर धन संबंधी कोई भी समस्या है, धन की आवक रुक सी गई है, धन की हानि होती रहती है, धन पे किसी की बुरी नज़र लग गई है या बच्चों का पहले पढ़ाई में मन लगता था और अचानक और अब पढ़ाई से दूर भागते हैं, इसका मतलब है कि आपके घर में पैसों पर और आपके बच्चों की पढ़ाई पर किसी की बुरी नज़र लगी हुई है। इसके लिए आप एक मुट्ठी खड़ा साबुत नमक लें। अब इस नमक को आप अपने धन रखने के स्थान पर तीन बार क्लॉकवाइज घुमाएं, यानी कि तीन बार इस नमक को आप अपने धन रखने के स्थान पर बारें और इस नमक को ले जाकर होलिका में डाल दें। इसी तरह बच्चों की पढ़ाई की सभी सामग्रियों पर से आप इस नमक को तीन बार बारें और होलिका में डाल दें। ऐसा करने से पढ़ाई पर और धन पर लगी बुरी नज़र दूर होगी, बच्चों का पढ़ाई में मन लगेगा और अच्छे अंक प्राप्त होंगे।
और घर परिवार में धन प्राप्ति के नए मार्ग खुलेंगे। धन पर से भी बुरी नजर दूर हो जाएगी। बुरे समय से मुक्ति पाने के लिए आप होलिका दहन के दूसरे दिन होली की थोड़ी राख अपने घर ले आएं। अब इस राख को एक कटोरी में रखें, उसमें थोड़ी सी राई डालें और थोड़ा सा सेंधा नमक डालें। इन तीनों चीज को आपस में अच्छी तरह से मिला दें। अब आप इस कटोरी को अपने घर में किसी सुरक्षित स्थान पर रख दें। ऐसा करने से आपको बुरे समय से मुक्ति मिल जाएगी, बिगड़े काम बनने लगेंगे। ध्यान रखें, इस कटोरी को आप किसी खुले साफ स्थान पर रखें, बंद अलमारी में ना रखें और गंदे हाथों से छुएं भी ना। ऐसा करने से घर से नकारात्मक ऊर्जा और नजर दोष दूर हो जाएगी। घर परिवार के सभी सदस्यों को बुरे समय से मुक्ति मिलेगी। होली की रात को हनुमान चालीसा का पाठ अवश्य ही करना चाहिए। होलिका दहन से मिलाकर इसके बाद लगातार 40 दिनों तक रोज एक बार हनुमान चालीसा का पाठ अवश्य ही करें। ऐसा करने से हनुमान जी अपने भक्त की सभी परेशानियों को दूर कर देते हैं। कुंडली के नौ ग्रहों के दोष दूर करने के लिए होली की राख शिवलिंग पर चढ़ानी चाहिए। आप चाहें तो साफ जल में ये राख मिलाकर शिवलिंग पर चढ़ा सकते हैं। ऐसा करने से ग्रह पीड़ाएं शांत होती हैं। होली पर किसी गरीब को भोजन अवश्य कराएं और अपनी इच्छा के अनुसार धन का दान करें। सभी बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए होली से शुरू करके रोजाना हनुमान जी को 5 लाल रंग के फूल चढ़ाएं। ऐसा करने से हनुमान जी की कृपा से सभी परेशानियों से मुक्ति मिलती है। होलिका दहन बहुत ही पवित्र होता है। होलिका दहन तथा उसके दर्शन से शनि, राहु, केतु के दोषों से शांति मिलती है। होली की भस्म का टीका लगाने से नजर दोष तथा प्रेत बाधा से भी मुक्ति मिलती है। अगर आपके कार्यों में बाधा आ रही है, बनते काम बिगड़ रहे हैं, तो आप कार्य में बाधा आने पर साफ मड़े हुए आटे का एक चौमुखा दीपक बनाएं। दीपक में सरसों का तेल भरें और कुछ काले तिल के दाने डालें। एक बताशा सिंदूर और एक तांबे का सिक्का भी आप दीपक में डालें। दीपक में 4 आपको बाती लगानी है।
घर पर से या फिर पीड़ित व्यक्ति पर से उतारकर सुनसान चौराहे पर रखकर बगैर पीछे मुड़े वापस आ जाएं तथा हाथ पैर धोकर घर में प्रवेश करें। ऐसा करने से कार्यों में आ रही बाधाएं दूर होती हैं, बिगड़े काम बनने लगते हैं। होलिका दहन के दिन यह आसान से उपाय करके आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं। होली के दिन शास्त्रों में बताए गए नमक के यह आसान उपाय अवश्य ही करें। यह उपाय बहुत ही असरकारक हैं और इनके आपको बहुत ही जल्दी शुभ फल प्राप्त होंगे। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक करें, हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे वह भी इसका लाभ उठा सकें। हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को Subscribe करना ना भूलें। Thanks for watching. Radhe Radhe.